हम हमेशा चांद का सिर्फ एक तरफ ही क्यों देख पाते हैं। आईए जानते हैं, चांद का एक तरफ ही देख पाना ग्रेविटेशनल लॉकिंग के कारण होता है। चांद अपना एक रिवोल्यूशन लगभग 27 दिनों में पूरा करता है। और इसके अलावा चांद अपनी एक 6 रोटेशन भी लगभग इतने ही समय में पूरा करता है। इसका परिणाम ये होता है कि चांद का एक भाग हमेशा प्रिथवी की ओर दिखाई देता है। चांद हर साल लगभग 3.8 सेंटीमीटर दूर होता जा रहा है। ऐसे ही ब्रह्माण के रहस्य को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करताना कैसे लगा वीडियो।